तीसरे तरह के टोकन की बात करते हैं जो इसका नाम है USDU। तो आपने वर्ल्ड क्रू की बात की, आपने यूएनटीबी की बात की और अब हम लोग तीसरे टोकन की बात कर रहे हैं जिसको हम स्थिर सिक्का यानी कि स्टेबल कॉइन कहते हैं। अब ये किस प्रकार अलग है? तो आपको ये बता दें कि USDU जो है वो एक डिजिटल रूपीकरण है एक यूएस डॉलर का और वो हमेशा एक यूएस डॉलर के बराबर ही रहेगा। लेकिन एक जो फर्क है, जो मुख्य फर्क है, वो मुख्य अंतर ये है कि एक USDU जो क्रिप्टो यूनिट ब्लॉकचेन के ऊपर है, वो उसके पीछे एक डॉलर जो कि भौतिक रूप से बैंक में जमा हुआ हुआ है। तो ये बहुत बड़ा अंतर है, क्योंकि अगर हम लोग अगर बात करते हैं खास खबरों की आज के, अगर हम लोग आजकल की ताजा खबरों की बात करें तो एसईसी जो है वो वाकई बहुत ज्यादा नजर रखता है कि जो भी क्रिप्टो करेंसी है उसकी पृष्ठभूमि में क्या परिसंपत्ति है, वो परिसंपत्ति के ऊपर वो नजर रखता है। तो आपको मैं बधाई देना चाहूंगी क्योंकि हमारी जो जो क्रिप्टो करेंसी है वो उसके पीछे असली में परिसंपत्ति है। और अगर हम USDU की बात करते हैं तो भौतिक रूप से ए जो डॉलर है वो डॉलर बैंक में जमा हुए हुए हैं उसी उसी मात्रा में। तो अब एक उदाहरण लेते हैं कि जैसे कि मैं यूक्रेन में रहती हूं तो मुझे यूक्रेन में बैंक में जाकर अपनी राष्ट्रीय मुद्रा को यूएस डॉलर में परिवर्तित करना चा करना पड़ेगा। तो कई बार मैं अपने बैंक कार्ड से ये करती हूँ, लेकिन सभी कार्ड जो है वो इस चीज का इस चीज की आज्ञा नहीं देते। तो मुझे अगर 100 यूएस डॉलर मुझे बैंक से खरीदने हैं तो मैं बैंक जाती हूँ और उसके बाद मैं एक प्रणाली की खोज करती हूँ जो मेरे मेरी मुद्रा के साथ काम करे और वो वहां पर मैं उस प्रणाली में अपने अपनी राष्ट्रीय मुद्रा का हस्तांतरण करती हूँ। तो मुझे मेरा पासपोर्ट भी चाहिए और हो सकता है कि मैं अगर कहीं पर हस्तांतरण कर रही हूँ तो उसके ऊपर कुछ सीमा भी लगी हो और मुझसे ये भी पूछा जा सकता है कि मैं ये जो राशि है वो क्यों हस्तांतरण कर रही हूं, तो उसका उद्देश्य भी वो मुझसे पूछते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे एक क्रम है जो मुझे जिनका अनुपालन करना पड़ता है। अब आप यूं सोचिए कि हम लोग सभी एक ब्लॉकचेन के ऊपर है, हमारे पास क्रिप्टो वॉलेट भी है। तो तो USDU का जो हस्तांतरण है वो एक क्षण में हो जाता है और वो बिना किसी कमीशन के। तो आप इसको बहुत शीघ्र इसका हस्तांतरण कर सकते हैं। जो ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी है वो वाकई इस पूरे कार्य को बहुत आसानी से सुगम तरीके से कर लेती है और यहाँ पर आपको किसी बिचौलिए की भी जरूरत नहीं है, जो कि आमतौर पर हम अपने जीवन में लोगों से मिलते हैं तो वो बिचौलिए का काम करते हैं और इस वजह से जब हमारे जो जब ब्लॉकचेन के ऊपर कोई बिचौलिया नहीं होता तो हमें कहीं किसी को कमीशन देने की भी जरूरत नहीं होती और आप सीमाओं के सीमाओं के बिना आप आप ब्लॉकचेन के ऊपर अपना हस्तांतरण कर सकते हैं और आने वाले समय के अंदर बहुत सारे बदलाव होंगे और भविष्य के अंदर आपको मौका भी मिलेगा कि आप भी अपने USDU को परिवर्तित कर पाएंगे और आने वाले समय के अंदर कुछ ऐसी विशेषताएं आपको दी जाएंगी, आपके टेलीफोन पर दी जाएंगी कि मैं अपना USDU जो है उसका इस्तेमाल भुगतान करने के लिए भी कर सकती हूं, चाहे वो इंटरनेट पे हो या किसी शॉपिंग मॉल में हो। तो यहाँ पर कंपनी का लक्ष्य यही है और एक और लक्ष्य वो ये है कि USDU को एक दुनिया का शीर्ष स्टेबल कॉइन बनाना है और उसके लिए हमारे पास सभी चीजें मौजूद हैं और ये जो रणनीति है हमारे मैनेजमेंट की रणनीति है और हम लोग वाकई धन्यवाद देना चाहेंगे एंड्रे होवरोतोव जी का, जिन्होंने असल जिंदगी में इस रणनीति को हमारी ब्लॉकचेन पर उतारा। तो एक बार फिर USDU स्थिर सिक्का है जिसकी पृष्ठभूमि के अंदर भौतिक डॉलर्स हैं और आप उसको एक क्रिप्टो वॉलेट से दूसरे क्रिप्टो वॉलेट में आप इसको हस्तांतरित कर सकते हैं बिना किसी कमीशन के और साथ ही साथ आप इसको जो है इसको आप विनिमय कर सकते हैं दूसरी क्रिप्टो करेंसीज के अंदर। और कंपनी का जो लक्ष्य है वो ये है कि वो इसको दुनिया की शीर्ष स्थिर यानी कि स्टेबल कॉइन बनाना चाहती है। अब।